जय गुरु जी संगत जी, जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, अनंतम शुक्राना, कोटि कोटि शुक्राना, हर पल हर वेले शुक्राना मेरे दाता। जय गुरु जी। संगत जी, ये मेरी पहली सत्संग है। गुरु जी ने मुझे ये सौभाग्य दिया है कि मैं ये सत्संग आप लोगों के सामने शेयर कर सकूं। संगत जी, मैं बहुत टाइम से चाहती थी कि मैं ये सत्संग, अपनी सत्संग कब शेयर कर पाऊँगी, कब शेयर कर पाऊँगी, लेकिन मैंने तो उम्मीद ही छोड़ दी थी। लेकिन मेरे पास कल ही Ritesh uncle का एक मैसेज आता है कि क्या आप यूट्यूब पे अपना सत्संग शेयर करेंगे। तो मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ Ritesh uncle को, जिन्होंने मुझे ये सौभाग्य दिया कि मैं गुरुजी का सत्संग शेयर कर कर सकूँ। सत्संग जी, ये मेरा पहला सत्संग है, तो मुझे नहीं पता अगर जाने अनजाने मुझसे कोई गलती हो जाए या कोई ऐसी बात हो जाए तो संगत जी मुझे माफ़ कर देना। Ritesh uncle, गुरुजी आपको बहुत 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 ब्लेसिंग दे कि आपने मुझे ये मौका दिया। गुरुजी ने मेरी ज़िंदगी में बहुत कुछ दिया है मुझे संगत जी, लेकिन मैं इतनी इतनी बड़ी पापी हूँ ना कि मैं आप लोगों को बता नहीं सकती। संगत जी, मेरे जीवन में जब जब दुख आते हैं मैं गुरुजी से नाराज़ हो जाती हूँ। मेरी ज़िंदगी में हमेशा दुख आते हैं, ऐसा नहीं है कि मेरी ज़िंदगी हमेशा सही चलती है। लेकिन संगत जी, ये बात सच है, कहते हैं कि अपने हमेशा दुख में साथ देते हैं। नहीं संगत जी, जब आपकी ज़िंदगी में कभी कोई दुख आता है तो सिर्फ़ और सिर्फ साथ देने वाले सिर्फ गुरुजी होते हैं। गुरुजी ने मेरा हमेशा साथ दिया है। संगत जी, गुरुजी ने मेरे साथ हमेशा अच्छा ही चाहा है, मेरा अच्छा ही किया है। संगत जी, आज से 2019 में जब मेरी बेटी होने वाली थी, मैं बहुत परेशान रहती थी। संगत जी, थी कोई ऐसी बात जो मैं शायद सत्संग में शेयर नहीं कर सकती, लेकिन मैं इतनी परेशान रहती थी कि मेरा जीने तक का मन नहीं करता था। मैंने सुसाइड तक करने की कोशिश करी थी, मैं इतने डिप्रेशन में चली गई थी। संगत जी, उस वक्त मुझे कभी भी गुरुजी का स्वरूप दिखाई देने लगता था, कभी यूट्यूब पे, कभी किसी के व्हाट्सएप पे, कभी स्टेटस पे। तो मैं सोचती थी पता नहीं लोग किस किस को मानते हैं और किस किस को पूजते हैं, तो मैं किसी गुरु को नहीं मानती थी। लेकिन मैंने जब जब उनसे, गुरु से दो चार बार, कई बार कुछ कुछ मांगा, मुझे मिलता रहा। तो मुझे लगा कि नहीं, कुछ तो बात है इनमें, कुछ तो है ये। उस बीच फिर मैंने अपने पापा को भी खोया है, तो उस वक्त मैं नहीं जानती थी, गुरुजी की पूरी लीला के बारे में मुझे नहीं पता था। बस स्वार्थी इंसान है, हम अपने अपना अच्छा करने के लिए ही लोग भगवान को आजमाते हैं। मैं बस इतनी ही नादान थी। पापा के जाने के बाद हम बिल्कुल अकेले हो गए थे। उसके बाद संगत जी, पापा के जाने के बाद हम इतने अकेले हो गए कि हमें एक पिता की बहुत ज़रूरत हुई। संगत जी, उसके बाद गुरुजी हमारे जीवन में एक पिता बनकर ही आए उन्होंने हमें एक पिता की तरह रखा। मेरी मम्मी बहुत बहुत रोती थी, हर पल सिर्फ रोती ही रहती थी। पापा की इतनी याद आती थी कि समझ नहीं आता था कि अचानक से वो हमें छोड़कर चले गए संगत जी। लेकिन गुरुजी ने पूरे परिवार के ऊपर अपनी इतनी कृपा बनाई कि मेरे पूरे परिवार जो कभी किसी गुरु को नहीं मानते थे वो इन गुरु को भी मानने लगे। पूरे परिवार का हमेशा दुख में साथ दिया। दुख में ऐसे रहते थे हमारे परिवार के साथ जैसे पूरे परिवार पर एक कवच बनाकर। संगत जी, मेरे परिवार को हमेशा एक पिता की तरह प्रोटेक्ट प्रोटेक्ट किया। और संगत जी, आप यकीन माना 2020 में मुझे कोरोना हुआ और मुझे इतना ख़तरनाक कोरोना हुआ संगत जी, मैंने तो जीने की उम्मीद ही छोड़ दी थी। डेढ़ महीने तक मैं मैं बेड पर थी और मुझे लगता था कि मैं अब कभी नहीं बच पाऊँगी संगत जी। मैं बहुत रोती थी और रोते रोते अपनी मम्मी से बोलती थी कि मम्मी मेरी बच्ची को कौन देखेगा, मैं मैं जी नहीं पाऊँगी। मुझे लगता था मैं मर जाऊँगी और डर लगता था मेरी मम्मी शुगर पेशेंट थी, मुझे ऐसा लगता था कि कहीं मेरी मम्मी को कुछ ना हो जाए, मेरे घर में किसी को कुछ ना हो जाए, छोटे छोटे बच्चे, क्योंकि उस वक्त मेरा ट्रीटमेंट घर में ही चल रहा था और मेरी मम्मी ने मुझे ना ही अस्पताल भेजा ना ही अलग कमरा दिया। मैं बस रोती रहती थी। एक दिन संगत जी मुझे ऐसा लगा कि अब मैं नहीं जीने वाली, अब मैं चली जाऊंगी और मेरी हालत बिगड़ती चली गई, बिगड़ती चली गई। संगत जी उस दिन मैं सिर्फ गुरुजी के आगे आंखों में आंसू भरकर गुरुजी से कहने लगी कि गुरुजी अगर मुझे कुछ हो गया मेरी बच्ची को कौन देखेगा। गुरुजी मुझे इतना जीवन दो कि मैं अपनी बच्ची को इस काबिल बना सकूं। मैं बहुत रोई गुरुजी और ये भी बोला मैंने कि गुरुजी मेरे परिवार को कुछ ना हो जाए, मुझे कोरोना हो रखा है, मेरी मम्मी मेरे साथ रहती हैं। गुरुजी आप यकीन करना संगत जी, शाम के छः बजे का टाइम था, मेरे पास एक पेपर की कटिंग उड़कर आती है जिसमें लिखा था चिंता नहीं चिंतन करो। तो मैं ये सोचने लगी कि मेरे पास ये कटिंग कहाँ से आई। मुझे लगा कि किसी अखबार की कटिंग थी संगत जी वो, और जबकि हमारे यहाँ उस टाइम अखबार भी नहीं आ रहे थे। तो वो मेरे सिरहाने आकर उड़कर आया तो मैंने मम्मी से सबसे पूछा, सबने कहा हमें नहीं पता, हमें नहीं पता कहाँ से आया। तब मम्मी ने कहा हो सकता है गुरुजी ने तेरे लिए ये भेजा है कि उसमें लिखा हुआ था चिंता नहीं तू सिर्फ चिंतन कर। मैं बहुत रोई और मैंने गुरुजी का चिंतन करना शुरू कर दिया और मैंने वो पेपर मम्मी को दिया। मम्मी ने उसे अलमारी में संभाल कर रखा किसी पे पर्स के अंदर कि जब तू ठीक हो जाएगी जब ये मैं तुझे दे दूँगी। संगत जी वो अलमारी में मेरे सामने खुद मम्मी ने रखा। मैं एक हफ़्ते के अंदर अंदर बिल्कुल ठीक हो गई संगत जी, बहुत अच्छी हो गई मैं। और मेरे परिवार में किसी को कोई परेशानी नहीं हुई। मेरी बच्ची को उस वक्त कोरोना हुआ लेकिन गुरुजी ने उसे भी ठीक कर दिया। संगत जी जब मैंने एक हफ़्ते बाद वो पर्चा निकाला अलमारी में से, वो गायब था। संगत जी बहुत बड़ी बात है कि गुरुजी हमेशा दुख में और वो भी इतनी बड़ी मुसीबत में मेरे साथ आकर खड़े हुए। और मुझे लगता है संगत जी गुरुजी के भक्त करोड़ों हैं ना, तो गुरुजी के करोड़ों ही रूप हैं। वो अपनी हर संगत के लिए अलग अलग रूपों में उनके साथ हैं। संगत जी उसके बाद मेरी बच्ची ने दो हज़ार इक्कीस में संगत जी दो हज़ार इक्कीस नवंबर में मेरी बच्ची को नमोनिया हो गया, जो कि बहुत बुरी तरह बिगड़ चुका था और मुझे पता ही नहीं चल पाया। मैं घर में ही उसका ट्रीटमेंट कर रही थी। जिस डॉक्टर से मैं ट्रीटमेंट कर रही थी वो घर में दवाइयाँ देता था और मेरी बच्ची सोती रहती थी। संगत जी आप यकीन करना, मुझे लगता था मेरी बच्ची क्यों सोती रहती है। उस वक्त उसकी ऑक्सीजन लेवल इतना कम था संगत जी, कितना इतने कम ऑक्सीजन पे कोई बच्चा कैसे जीवित रह सकता है, नहीं रह सकता संगत जी। ये कोई छोटी बात नहीं है, बहुत बड़ी बात है। मैं मेरठ से अपनी बच्ची को बस से यहाँ तक लेकर आ रही हूँ, मेरी बच्ची की हालत बिगड़ती जा रही है। पाँच दिन फिर भी मैंने घर में रखा। पाँचवें दिन मेरी बच्ची बिल्कुल सांस की आवाज़ भी नहीं आ रही थी और लेटी हुई थी। मैं गुरुजी के आगे रोने लगी और मत्था टेक कर बोलने लगी, गुरुजी मेरी बच्ची ठीक क्यों नहीं हो रही, बहुत दिन हो गए, पता नहीं मुझे क्या हुआ। अचानक से मेरे शरीर में एक वाइब्रेशन सी हुई और मैं अपना बच्चा लेकर भाग गई। दिल्ली में महेंद्रू हॉस्पिटल है उत्तम नगर में, मैं वहाँ अपना बच्चा लेके जैसे ही पहुँची तो डॉक्टर ने मुझसे कहा कि इसके आ, आ, मतलब इसको सांस लेने में दिक्कत हो रही है, इसका ऑक्सीजन लेवल बहुत ही कम है। संगत जी आप यकीन करना, उस ऑक्सीजन लेवल पे जो कि इतना कम था जिसमें इंसान का ज़िंदा रहना नामुमकिन होता है, संगत जी उस ऑक्सीजन पे मेरी बच्ची ज़िंदा थी। वो मेरी बच्ची ज़िंदा थी तो सिर्फ उसे जीवन मेरे गुरुजी दे रहे थे। उस वक्त तुरंत डॉक्टर ने इसे ऑक्सीजन पे लिया, ऑक्सीजन पे रही, तीन चार सिलेंडर ऐसे ही लगाकर इसे ऑक्सीजन पर रखा। उस वक्त एक अंकल थे हमारे ग्रुप में, हम Guruji satsang में एक अंकल थे, उन, उन्होंने जो था मेरे मेरी बेटी के लिए अपने घर में सत्संग रखा, मेरी बच्ची के लिए प्रार्थना करी, सब सारी संगत ने मेरी बच्ची के लिए प्रार्थना करी और मैंने गुरुजी का स्वरूप निकाल के अस्पताल में रख दिया और ये कह दिया, गुरुजी मैं नहीं जानती, आपको आना ही पड़ेगा, मेरी बच्ची को ठीक करने आपको आना ही पड़ेगा। जैसे डॉक्टर ने मुझे जवाब दिया था, उसके बाद जब मैंने गुरुजी से बोला, गुरुजी मुझे मेरी बच्ची चाहिए, मैं बहुत रोई, मेरे साथ कोई नहीं था, मेरे अपने भी नहीं थे उस वक्त अस्पताल में, मेरे अपने भी नहीं थे, मैं अकेली थी उस वक्त। अकेली नहीं, मेरे गुरुजी ने मेरे गुरुजी ने मेरी बच्ची को ठीक किया। संगत जी मेरी बच्ची को दो दिन में बिल्कुल ठीक करके मेरे हाथों में दे दिया, जिसको डॉक्टर इम्पॉसिबल बोल रहे थे। मेरी बच्ची बिल्कुल ठीक करी, मेरी बच्ची को जीवन दान दिया गुरुजी ने। मैं गुरुजी से हमेशा ही लड़ती हूँ, नाराज़ हो जाती हूँ, मैं उनकी मैं बहुत नाराज़ हो जाती हूँ। हम बच्चे हैं, शायद इसीलिए लड़ते हैं कि गुरुजी मेरे जीवन में दुख क्यों आते हैं, लेकिन मेरे जीवन में दुख इसलिए आते हैं संगत जी, मेरे कर्म अच्छे नहीं थे। अगर मेरे कर्म अच्छे होते संगत जी तो मैं ये दुख नहीं झेलती। लेकिन सबसे बड़ी बात कि मेरे कर्म ना अच्छे होने के बाद भी संगत जी गुरुजी ने मेरा साथ नहीं छोड़ा, उस दुख में मेरा साथ दिया जो दुख में अपने भी साथ छोड़कर चले जाते हैं ना संगत जी, उस दुख में गुरुजी ने मेरा साथ दिया, मेरी बच्ची को जीवन दिया। चार साल मेरी बच्ची ने इतने दुख देखे, मेरी बच्ची को हर वक्त जीवन दान देने वाले मेरे गुरुजी, मुझे जीवन देने वाले मेरे गुरुजी। गुरुजी मैं आपसे माफ़ी मांगती हूँ, मैं बहुत बहुत गलत हूँ, मैं बहुत नादान हूँ, मैं आपसे सवाल करती हूँ संगत जी। मैं इतना पढ़ने के बाद भी कभी बाहर नहीं निकल पाई, मैं कुछ नहीं कर पाई। संगत जी, मेरे गुरुजी ने मुझे एक अच्छे कोर्ट में बैठाया, अच्छे इंसान से मिलवाया। जब भी मेरे को गुरुजी ने घर से बाहर निकाला, मुझे अच्छे लोगों से मिलवाया। मेरी ज़िंदगी में मुझे किसी ने दुख भी दिया ना, मैं रोई, तकलीफ़ भी आई, लेकिन मेरे गुरु ने मेरा कभी मेरा दुख में साथ नहीं छोड़ा। दुख आते हैं संगत जी मेरी ज़िंदगी में, बहुत आते हैं संगत जी, लेकिन हर दुख से निकालने वाले मेरे गुरु जी हैं। संगत जी आप बताओ, जिसके घर में चौदह हज़ार रुपये तनख्वाह आती हो, उस घर में किराए पर रहने पर क्या वो अपना चौदह हज़ार रुपये में घर चला सकता है संगत जी? अपनी बच्ची के दुख बीमारी से उसे निकाल सकता है संगत जी? नहीं निकाल सकता संगत जी, नहीं निकाल सकता। दिल्ली जैसे शहर में तो बिल्कुल नहीं संगत जी। संगत जी, मेरा घर चलाने वाले मेरे गुरुजी, मुझे कभी किसी के आगे हाथ ना फैलाने दिया, वो है मेरे गुरुजी। गुरुजी ने हर पल मेरा साथ दिया, हर पल। मैं जब जब कभी अपनी बच्ची को लेकर हॉस्पिटल में बैठी रही ना संगत जी, मेरे हाथ में एक रुपया नहीं होता था। मेरे पास पैसे भी ऐसे आते थे ना संगत जी, मानो जैसे मेरे गुरुजी मेरे लिए ये सब कर रहे हो। हर पल मेरा साथ, एक पिता की तरह मेरा साथ दिया संगत जी, हर पल मेरे साथ रहे संगत जी। मैं सत्संग तो बहुत है मेरी ज़िंदगी में, बहुत अच्छा किया है, लेकिन हम, हम वो इंसान, हम इंसान है ना, हम तो एहसान भूल जाते हैं इंसानों के, तो, तो फिर भी गुरु महादेव उनके एहसान को हम कैसे भूल सकते हैं। और सच बताऊँ ना संगत जी, मैं अपने दिल की बात बोलना चाहती हूँ। अभी अगर ये Ritesh uncle मुझे सत्संग करने का मौका नहीं देते ना, तो मैं भी कई दिन से ना गुरुजी से नाराज़ ही चल रही थी। ये मौका मुझे नहीं देते ना Ritesh uncle, तो शायद मेरी आँख दोबारा नहीं खुलती कि मैं किस गुरु से नाराज़ हो रही हूँ, उस गुरु से नाराज़ होकर बैठी हूँ जिस गुरु ने मुझे जीवन दिया, जिस गुरु ने मेरी बच्ची को जीवन दिया, जिस गुरु ने मुझे किसी के आगे हाथ नहीं फैलाने दिया, मैं उस गुरु से नाराज़ हो रही हूँ। Ritesh uncle, मैं आपकी बहुत बहुत आभारी हूँ कि आपने मुझे सत्संग करने का मौका दिया और आपने मुझे दोबारा से गुरुजी की याद दिलाई। मैं गुरुजी को भूली तो नहीं हूँ खैर संगत जी, क्योंकि बस मैं गुरुजी से नाराज़ थी। और आप सब जानते हैं संगत जी, हम गुरुजी से नाराज़ हो तो जाते हैं, कहीं भी चले जाओ, किसी भी कोने में चले जाओ, आपका दुख में साथ देने वाला कोई नहीं है संगत जी। संगत जी सिर्फ दुख में साथ देने वाले सिर्फ गुरुजी हैं, सिर्फ गुरुजी। संगत जी मेरी शादी को सात साल हो गए संगत जी, मैंने सुख नहीं देखा ससुराल का संगत जी, पर मुझे जो सुख दिया ना मेरे नसीब में, मेरे गुरुजी ने दिया संगत जी।
संगत जी मुझे माफ़ करना अगर इस सत्संग में कोई गलती हो गई हो मुझसे। ये मेरा पहला सत्संग है, इसलिए मेरी शायद आंखें भर गई हैं। मैं संगत जी गुरुजी बहुत अच्छे हैं। गुरुजी ने मेरी मम्मी को जीवन दान दिया है। गुरुजी आपने मेरे पूरे परिवार पर एक अपना कवच बना कर रखा है। संगत जी आप सबको भी पता है कि जहाँ भगवान होते हैं वहाँ बुरी शक्तियाँ भी होती हैं। मेरे परिवार में संगत जी तीन साल में तीन मौतें हुई हैं। मेरे दादी, पापा, भाई, ऐसे। संगत जी इतना दुख मेरे परिवार पर आया ना संगत जी, उस वक्त गुरुजी मेरे परिवार पर जब आए तो उन्होंने मेरे परिवार को संभाला और पूरे परिवार को एक कवच दिया अपना और बुरी चीज़ों से निकाला। संगत जी दुख आज भी है ज़िंदगी में, लेकिन यकीन भरोसा सिर्फ गुरुजी पर ही है। और Ritesh uncle ने ये मौका दिया है कि मैं गुरुजी से फिर कह सकूं कि मेरी, मुझे आपकी ज़रूरत है गुरुजी, मुझे आपकी बहुत ज़रूरत है, मुझे आपकी बहुत ज़रूरत है गुरुजी। संगत जी मेरा आज के लिए सत्संग इतना ही। मैं आपको आगे मुझे फिर मौका देंगे Ritesh uncle, मैं फिर सत्संग करूँगी। आप आज के लिए इतना ही है सत्संग जी। मुझे कोई गलती हुई तो मुझे माफ़ करना संगत जी। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, अनंतम अनंतम शुक्राना संगत जी। जय जय गुरु जी, धन धन गुरु जी, वाह वाह गुरु जी। संगत जी।
जय गुरुजी, धन धन गुरुजी, बाबा गुरुजी, कोटि कोटि शुक्राना, हर पल शुक्राना।